कि मैं भी बहुत सामानने विखती हूँ और अज भी मैं फुट पात पर खाने वाला थाट क्लास में पिक्चर देखने वाला और नाटक पीछे से देखने वाले लोगों में से बड़ा हूँ तो मुझे वो जीवन बड़ा अच्छा लगता है जेट प्लस सिक्रिटी कार अरचने आती है तो मैं सब को रात को छोड़ने के बाद फिर निकल जाता हूँ फुट पात पर गांदी जी अक्सर ये कहते थे कि कानून का पालन तो होना ही चाहिए मैं बहुत बार मैंने आज तक जीवन में किसी अधिकारियों को कानून तोड़ने के लिए कही नहीं का मैं कहता हूँ ब्रेक दे लाउग अप टो दे लास लिमिट और ब्रेकिंग पॉइंट और ये समझों कि इसमें स्पिरिट क्या है और दूसरी बात गांदी जी ने कहिए कि जब आपको ऐसा लगेगा कि आपका कोई भी दिरने करने के लिए ये दिरने गरीब व्यक्ति के हित में जो शोशी थे, पिडी थे, दली थे सामाजिक अर्थिक शेक्षेन जुस्ते पिछडा हुआ है और उस व्यक्ति से इससे नय मिलने वाला है तो इस नय को, इस कानून को अगर आपको तोड़ना पड़ेगा तो आप जरूर थोड़िए क्योंकि उसमें उसका हीत है पर जब कानून तोड़ते वे किसी व्यक्ति का स्वार्थ के लिए किसी और उद्धिष्ट से जब तोड़ोगे तो वो गलत होगा मुझे बहुत अच्छा अन्बवाया, मैं महाराष्टर में मंत्री था और अमरावती जिले में एक मेडगाग तैसिल थी और वहाँ धाई अजार बच्चे कुपोशन से मर गए और वो मरने के बाद काफी वर्ल लेवल पर काफी हाककार मचाब को याद होगा ये 96-97 की बाद थी तो हमारे मुख्यमंत्री जो थे मनोर जोशी वो मुझे कहते थी कि नितिन ये कैसी स्थितिय है ये मेड़ाट में साड़े चार सो गावे एक भी गाव में रस्ता नहीं है ये लोगों को कैसे होगा तो फिर वो बार-बार मैं भी पीडेवली मिनिस्टर था मिटिंग करवा था और फॉरेस्ट और इन्वार्मेंट के चिप कॉंजेटर ओफ फॉरेस्ट आते थे और चार से पाच बार मनोर जोशी उनको कहते थे एक बार उनने कहा जब मैं सुन रहा था उनने कहा कि तुम्हाला कई सवटत नहीं कहा इतकी लोगों में ली, इतकी अगावात रस्ते नहीं, मुलशारिद जात नहीं तुम्ही काम नहीं करो देता आपको कुछ भी नहीं लगता धाई अजार बच्चे कुपुशंट से मर गए बच्चे स्कूल में नहीं जा सकते है वहाँ के किसाने उनका उपज मार्केट में नहीं जा सकती है अलेक्रिक की लाइन वहानेगी सब काम आपने रोग दिया आपको इसका कुछ भी नहीं लगता आपको तो चीप कॉंजटर ओफ फॉरेस्ट ने कहा कि सर आम वेरी सॉरी पर मुझे आपको जवाब देना है तो यही है कि आम हेल्पलेस आइकानोट डू एनिधिंग तो मनहोर जोशी जी आगतिक हो गया तो मैंने का सर यह तुमारे बस का काम नहीं है यह से बहुत माहीर हूँ तो यह काम करो यह मेरे उपर छोड़ दो मुझे कोई चिंतानी क्या परिणाम होते हैं और मैं यह काम करूंगा आपको संभव हुआ तो मेरे पीछे खड़े रहो नहीं रहा तो फरेक नहीं पड़ता मेरा गया तो गया पत चिंतानी मैं गया एक मर्चंट नाम के तर्यापूर मेरे परतवणा मेरे थे मुसलिम अधिकारी सुपर्टिंग एंजिनियर थे मैं राजदूत पर उसमें राजदूत थी उसमें पूरे जगह पर खूमकर आया कोई रोण नहीं तो मैं ने गा तुब एक फाइल तयार करो और फाइल करने के बाद मंत्राले में बेज़ू वह इसी थे बहुत अच्छा दिगा अभी भी से इन लोगों को गवाँ में जाने के लिए रोड नहीं है ये दुर्भाग के पुर्णा है ये उनका सामाजिक आर्थिक और शेक्षनिक शोशन है और इसके लिए परमिशन नहीं देना गलत बात है और इसलिए मैं मंत्री होने के नाते ये दिरने देता हूं कि आग कुछ भी सेकारी्टक होगी तो मैं जब तक मंत्री हो तब आर कॉर हुए ये व्यप्ति कर मेरी जिम्म्यदारी होगी और उसके लिए मैं जिम्म्यदार रहu हैं ये लिगकर मैंने तांबे करके हमारे सेकेटरी थैं फून देखकर उणने कहा कि तुम असाब आपने ऐसे कैसे मैं राजनीतिक पेशावर नहीं हूँ जो होगा सुब देखा जाएगा और मैं गया क्या कहा वो मैं आपने बताऊंगा फॉरेस्ट वालों के लिए क्योंकि ठीक नहीं होगा पर मैंने सवाड़े चार सो गाव में रूड़ बना दिया और डॉक्टर अलेकसेंडर हमारे गवर भी हुई तो कोर्ट ने का ये वाइलेशन है फिर डिपार्टमेंट अपको अधिकारी अधिकारी बोलते हैं अफिडिवेट करना है हमा मेरा नाम लिखो जो सजा करने को बुझे करने दो कि इस माई डिसिजन भी तो डर गे बोले ऐसा कैसे लिखना चाहिए अनला कोई फरक पॉलिटिक्स इंस्ट्रॉमेंट आप सोशो एकोनोमिक रिफार्म अगर मैं मंत्री होने के साथ अगर गरीब व्यक्ति को नहीं नहीं दे सकता कोई बात नहीं जो होगा तो देखा जाए